हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो आज हम सीखेंगे कि कैसे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में हम लोग क्विक एक्सेस टूल बार्स को कैसे कस्टमाइज़ करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों, ये ऊपर वाला जो रिबन है इसे कहते हैं Quick Access Toolbar, और इसमें जितने भी टूल्स हैं वो है क्विक एक्सेस टूल्स। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये है अंडू, ये रीडू, ये आपका सेंड ईमेल, ओपन फाइल। अब मान लीजिए आप इसमें कुछ और टूल्स ऐड करना चाहते हैं, तो इसके लिए सबसे पहले आपने क्या करना पड़ेगा, इस छोटे से डाउन एरो पे क्लिक करना पड़ेगा जहाँ पे लिखा आता है quick access tool bar, customise quick access tool bar. Click करने के बाद दोस्तों आपके पास काफ़ी सारा लिस्ट, लिस्ट आएगा जिसमें कि आपको चेक करना है और अनचेक करना है। चेक किसको करेंगे, जिसे आप ऐड करना चाहते हैं। अनचेक किसे करेंगे, जिसे आप रिमूव करना चाहते हैं। जैसे कि ये ईमेल जो है ये चेक्ड है, इसे मैं अनचेक करूँगा तो ये रिमूव हो जाएगा। वापस से मैं चेक करूँगा तो ये ऐड हो जाएगा। इस तरीके से अगर आपको ये सेव फाइल की ऑप्शन को आपको Quick Access Toolbar में सेलेक्ट करना है, जैसे कि आप हमेशा कहीं ना कहीं आप देखे होंगे ये हमेशा रहता है ऐड, ठीक है, बाय डिफ़ॉल्ट ऐड रहता है। तो आज मैं इसको सेव को ऐड करता हूँ तो ये आ चुका है। ठीक है दोस्तों, इसी तरह आप और भी ऐड करना चाहें, ठीक है, शॉर्ट असेंडिंग, शॉर्ट डिसेंडिंग, अगर आपके पास टच स्क्रीन लैपटॉप है तो टच माउस मोड, ठीक है, और अगर आपको और भी ऐड करना है तो मोर कमांड्स में जाके आप यहाँ से और भी ऐड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए बस इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Complete basic to advance Excel tutorial के लिए डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक करें और इसी तरह बहुत सारे सॉफ्टवेयर कोर्सेज़ के लिए हमारे वेबसाइट MahaGurus डॉट कॉम पर विजिट करें। Thank you.